अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel another day another vlog in my life. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक मज़े में। तो जनाब आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ अपनी रेसिपी कि मैं अपनी chapatti की रेसिपी किस तरह से बनाती हूँ, मैं अपनी dough किस तरीके से बनाती हूँ अपने किचन एड मिक्सचर में, और मैं अपनी chapatti अपने ग्लास टॉप जो मेरा स्टोव है उसके ऊपर मैं किस तरीके से इजीली बना सकती हूँ। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस वीडियो में तो प्लीज़ मेरे साथ रहें, मैं आपको बताऊँगी स्टेप बाय स्टेप। तो स्टे ट्यून। जी तो अब मैं हम स्टार्ट करने वाले हैं जी ये chapatti की dough बनाने का तरीका आपको बताऊंगी कि chapatti की dough किस तरीके से बनती है। उसके लिए मैंने सारे इंग्रेडिएंट्स ला के रख दिए आपके सामने ताकि आपको दिखा सकूं कि इसकी dough कैसे बनेगी। Dough हम बनाएंगे किचन एड के मिक्सचर में। अगर आप लोग अफोर्ड करते हैं, अगर आप लोग इसको ले के ट्राई करना चाहते हैं तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूँगी कि बहुत अच्छा एडिशन है किचन में, ये ज़रूर होना चाहिए। जो जो लोग इसको लेना चाहते हैं वो इसको लेने के बाद पछताएंगे नहीं कि उन्होंने पैसे वेस्ट कर दिए। तो जनाब इसके लिए हमने सबसे पहले लिया है आटा। मैंने लिया है जी होल व्हीट आटा, मैं पिल्सबरी का यूज़ करती हूँ, और मैंने लिया है सिक्स कप ऑफ आटा। और साथ में हम लेंगे सॉल्ट। सॉल्ट हमने लेना है जी वन टीस्पून ऑफ सॉल्ट, नमक, यानी कि मैं नमक यूज़ नहीं करती हूँ अपने आटे में नॉर्मली, लेकिन क्योंकि मैंने आप लोगों को दिखाना था कि आप फिर मुझसे पूछते हैं हम इसमें नमक किस वक्त ऐड कर सकते हैं, तो मैंने कहा आपको मैं पहले ही दिखा दूँ। साथ लिया है मैंने रूम टेम्परेचर वाटर। वाटर का कोई ऐसा हिसाब नहीं है कितना, वो मैं आपको बाद में बताऊँगी स्टेप बाय स्टेप। और दो चम्मच के करीब हमें ऑयल चाहिए होगा, जिसका बाद में इसका काम आने वाला है। मैं आपको बताऊंगी कि हमने ऑयल को किस लिए और किस जगह पे इसको मैंने यूज़ करना है। तो जी सबसे पहले हमने क्या किया, हमने ले लिया है जी उसका जो किचन एड का बोल है वो हमने उसको अच्छे तरीके से फ़िक्स कर दिया। फिर हम लेंगे dough की हुक और उसको भी हम उसके अंदर फ़िक्स कर देंगे। और इसका राइट हैंड साइड पे इसका एक हैंडल होता है जिससे ये बोल अप एंड डाउन होता है। जब आपने इसको इन मोशन रखना है तो आपको इसको अप करना पड़ता है, जब आप डन हो जाते हैं अपना काम करके तो आप इसको डाउन कर देते हैं। तो अभी हम इसको कर देंगे अप। और इसमें मैंने सबसे पहले जो चीज़ ऐड करनी है वो मैं आपको अभी दिखाऊंगी। मैंने कहा आपको ये दिखा दूं कि आप कहेंगे कि ये मशीन ऊपर नीचे कैसे हो रही है, तो ऊपर नीचे ये इस हैंडल से होती है और इस इस बटन के साथ ये चलती है। ये बाई टू के हिसाब से चलती है, स्टिर भी करती है, टू फोर सिक्स एट आप अपने हिसाब से इसको तेज़ और आहिस्ता कर सकते हैं। सबसे पहले हमने लेना है जी ड्राई आटे के अंदर हम लोग जी सॉल्ट ऐड करेंगे और मैं अपने हैंडल को अप कर दूंगी ताकि इसको हम लोग वर्किंग मोशन में लेके आएँ। और इसको मैंने सिर्फ टू की स्पीड पे चला दिया, टू टू फोर के इन बिटवीन आप रखें। आप इसको अच्छे तरीके से स्टिर कर लें ताकि सारा का सारा सॉल्ट जो है वो आटे के अंदर ऐड हो जाए। अभी आप लोग क्या करेंगे, आपने इसको अच्छे तरीके से जब मिक्स कर लेना है तो फिर आपने इसमें पानी डालना है, स्टार्ट करना है। पानी के लिए आपको हिसाब को रखना बड़ा ज़रूरी है। आप पानी पूरा का पूरा एक टाइम पे नहीं डालेंगे और आप मशीन को भी तकरीबन मी, मीडियम पे रखेंगे, लाइक फोर पे रखेंगे, सिक्स पे नहीं रखेंगे। आप पानी ऐड करते जाएं और आप इसको साथ साथ देखते जाएं कि आपको कितना पानी चाहिए। आप देख सक, सकेंगे कि कितना पानी आपको नीडेड है।
आ, कुछ लोग बहुत ढीला आटा गूंथते हैं, कुछ सख्त गूंथते हैं, मैं मीडियम गूंथती हूँ ना, मुझे बहुत ढीला आटा अच्छा लगता है ना मुझे बहुत ड्राई। तो मैं साथ साथ आपको दिखा रही हूँ कि मैं पानी ऐड करती जा रही हूँ मशीन किस तरीके से अपना वर्क कर रही है। तो हमें उतना पानी ऐड करना है कि इसमें कोई भी ड्राई आटा ना रहे, लेकिन वो इतना ढीला ना हो जाए कि वो बिल्कुल आपकी डो की हुक के साथ मूव ना करे। तो अभी आप देखें मैंने इसमें पानी ऐड कर दिया और अच्छे तरीके से अब हम इसको गूंदते रहेंगे गूंदते रहेंगे। इसको हमने तकरीबन चार से पाँच मिनट के लिए इसको हमने मशीन को मीडियम पे रख के चलाते रहना है। जी तो अभी मैं इसको चार से पाँच मिनट हो चुके हैं, अब मेरी डो ऑलमोस्ट हो चुकी है रेडी। अब हम लेंगे ऑयल और ऑयल के दो टेबल स्पून लाइक दो चम्मच ऑयल हम डाल देंगे इसी के अंदर, चलती हुई के अंदर। इसका फ़ायदा क्या होगा? नंबर वन तो ये होगा कि आपके आटे की एक शक्ल बहुत ही अच्छी हो जाएगी, शाइनी। और उसका दूसरा फ़ायदा जो सबसे बड़ा है वो ये होगा कि आप जब roti बनाएंगे आपकी roti बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और बहुत ही मज़े की बनेगी और बेलने में बहुत ही आसानी होगी। तो हमने दो चम्मच डाला ऑयल और इसको हम अच्छे तरीके से अब हिला रहे हैं। जब अच्छे तरीके से इसकी dough एक जगह इकट्ठी हो जाएगी तो हम इसको कर देंगे बंद। और बंद करने के बाद हमने क्या करना है, हमने इसके हैंडल को डाउन कर देना है और अब हम इसको निकाल लेंगे और हम अपने अगले स्टेप की तरफ चलते हैं। तो जी अभी आपको मैं दिखाने लगी हूँ कि मैं इसकी chapatti कैसे बनाऊंगी। आटा गूंद गया है, मैंने इसको बोल में भी नहीं निकाला, सेम उसी के अंदर पड़ा हुआ है। और हमने सबसे पहले क्या करना है, हम लोग लेंगे ड्राई फ्लावर, कोई भी आटा है या मैदा जो भी आप यूज़ करते हैं। और हाथ अगर आपके ड्राई हैं तो आप थोड़ा सा ऑयल, मैं रिकमेंड करती हूँ अगर आप अपने हाथों के ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे तो उससे आपको पेड़ा बनाने में भी आसानी होगी और उसके साथ आपकी roti, जब भी आप हल्का सा ऑयल लगाते हैं आपकी roti और ज़्यादा सॉफ्ट बनती है। अब हम लोग लेंगे, मैं, मैं लेने लगी हूँ थोड़ा सा आटा अपनी roti के हिसाब से, उसको हम अच्छे तरीके से पेड़े की शक्ल दे लेंगे और हमने उसको बिल्कुल राउंड शेप देनी है। पेड़ा आपकी roti पे बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है कि आपकी roti गोल बनेगी कि नहीं। अगर आप पेड़ा उसका अच्छा नहीं बनाएंगे तो आपकी roti कभी भी अच्छी नहीं बन सकती। तो आप अच्छा सा पेड़ा बनाएं ताकि आप जब roti उसकी बेलें तो आप इजीली उसको बेलते जाएं और वो बहुत ही अच्छे तरीके से बेलती जाए। तो जो सेकंड स्टेप है roti बनाने में वो है जी, और सबसे जो हाईली रिक्वेस्टेड और जो क्वेश्चन मुझसे हो रहा था वो था जी मेरे पास है ये ग्लास टॉप स्टोव है, इसके ऊपर आप देखेंगे बिल्कुल प्लेन है, इसके ऊपर कोई रिंग नहीं है। अगर मैं आपको दिखाऊंगी इसको ऑन करके तो आप देखेंगे कि ये सरफेस इसकी गर्म हो गई है, रेड हो गई है, लेकिन इसके ऊपर कोई रिंग नहीं है। तो ऐसी सिचुएशन जब आपके स्टोव की होती है तो उसके ऊपर जब आप, आप एक नॉर्मल तवा रखते हैं जो कि हमारा बीच में से डीप होता है, नॉर्मली जो हम पाकिस्तान से तवे लेते थे तो उसके जब वो डीप होगा तो वो इसके ऊपर कभी भी स्टे नहीं करेगा। तो आपको अगर इसके ऊपर स्टे करवाना है तो आपने क्या करना है कि आपने लेना है जी फ्लैट, बिल्कुल फ्लैट पैन लेना है आपने। अगर आपके पास तवा नहीं है तो मैंने ये बहुत बड़ा ये थर्टी टू सेंटीमीटर का मैंने एक पैन लिया हुआ है, टीफॉल का है, इसके नीचे कोई इसका आ, कोई गहराई नहीं है, ये बिल्कुल फ्लैट है। इसको देखें वो ऊपर रखेंगे तो ये हिलेगा नहीं, ये जहाँ पे आप रखेंगे ये वहीं पे पड़ा रहेगा और आप आराम से अपनी roti बनाएंगे, पराठे बनाएंगे, ऑयल नीचे भी नहीं गिरेगा और बेहतरीन आपकी roti बन जाएगी।
अब हमने क्या करना है, आटा हमने उठाया, उस पर हमने थोड़ा सा आटा डस्ट कर लिया। डस्ट करने के बाद हम लोग क्या कर रहे हैं जी, पूरी की तरह मैं अपने हाथों की मदद से उसको एक राउंड सी शेप दे रही हूँ। शेप देने के बाद मैं उसको रखूँगी अपने काउंटर टॉप पे। अगर आपके पास कोई बेलना, चकलना कोई चीज़ भी है तो आप उस पर भी कर सकते हैं। अब मुझे इसको अच्छे तरीके से राउंड राउंड शक्ल में मुझे इसको अच्छे से बेल लेना है। मुझे इसको इतना बेलना है कि कहीं से ये मोटी और पतली ना रह जाए। आपको अपने हाथ को एक ख़ास जो आप एक ही मोशन में आप उसको मूव करेंगे, बहुत ज़्यादा उसकी डिफरेंट डायरेक्शंस में आप उसको मूव नहीं करेंगे। जब आपकी roti bill जाएगी तो बस आप इसको हाथों पे उठाएंगे और हल्का सा एक दो दफ़ा आप अपने हाथों को मूव करेंगे और आपकी roti हो जाएगी तैयार। और इसको हम डाल देंगे तवे के ऊपर। तवा हो रहा है हमारा गर्म, और तवा हमें ठंडा तवा नहीं चाहिए, अच्छा गर्म तवा चाहिए, लेकिन बहुत जलता हुआ भी तवा नहीं होगा वरना आपकी roti ख़राब हो जाएगी। तो बस मैंने देखे roti को उठाया अपने हाथों पे, एक दो दफ़ा मैंने अपने हाथों पे इसको मूव किया और अब मैं उसके बाद इसको डाल दूँगी जी तवे के ऊपर। तो तवे पे डालते ही मैंने मीडियम टू पहले मैंने रखा था लो टू मीडियम और फिर अभी मैंने कर दिया मीडियम टू हाई पे मैंने कर दिया है चूल्हा, क्योंकि जैसे roti ऊपर जाएगी तो चूल्हे का टेम्परेचर चेंज हो जाएगा। हमने अब इंतज़ार करना है कि जब तक roti एक साइड से अच्छे तरीके से पक नहीं जाएगी हम roti को मूव नहीं करेंगे। हमारी roti पक चुकी है एक साइड से, तो अब हमने इसको पलट दिया। बस पलटना है। तो अगर आपके पास कोई कपड़ा है या अगर आपके पास मेरी तरह कोई स्पैचुला आप यूज़ कर रहे हैं तो बस आप roti को दबाते जाएंगे और आपकी roti हो जाएगी तैयार। जी तो आपने देखा कि मैंने roti को दोनों साइडों से बहुत अच्छे तरीके से बना लिया है। लो टू मीडियम पे मैंने इसको बनाया था, मैंने हाई नहीं किया। जैसे अगर आप ज़्यादा उसको बनाएंगे तो एकदम से काली काली roti हो जाएगी। तो मैंने roti इसको बनाई, बहुत अच्छी बनी, दोनों साइडों से अच्छे तरीके से पक पक गई है, कोई कच्चापन नहीं है। इसको मैंने सर्व किया है जी। ये हमारा डिनर है आज का। मैंने बनाई थी जी मूंग मसूर की दाल और साथ मैंने बनाया था कचूमर स्पाइसी वाला और roti साथ मैंने सर्व की। मैं करूँगी अपना डिनर इंजॉय। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो मुझे कमेंट सेक्शन में भी ज़रूर बताइएगा कि आपको कौन सा पार्ट इसका अच्छा लगा और आप कौन सी नई वीडियोस मेरी देखना चाहते हैं। मैं उसी टॉपिक पे नई वीडियोस बनाया करूँगी। अब रखें अपना ख्याल, मुझे दें इजाज़त, मिलेंगे कल। टेक केयर जी, अल्लाह हाफिज़।